आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं जो भी हमारे बीए बीएससी बीकॉम के जो भी छात्र हैं जो आने वाले दिनों में 3rd semester की परीक्षा देने वाले हैं 2022 और 23 के सेशन में, उनकी जो परीक्षा है वो किस प्रकार की होगी, यानी कि क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आएंगे या फिर सब्जेक्टिव आएंगे। कहने का मतलब परीक्षाएं लिखित होंगी या फिर ऑब्जेक्टिव यानी कि टिक करने वाला आएगा। तो आज की इस वीडियो इसी के बारे में होने वाली है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। तो दोस्तों आपको मेन पॉइंट ये है, जानना जरूरी ये है कि वाकई में परीक्षाएं लिखित होंगी या फिर ऑब्जेक्टिव बेस पे। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो भी हमारे बीए बीएससी बीकॉम के 3rd semester के जो छात्र हैं जो 2022 और 23 के सेशन में परीक्षा देने वाले हैं, उनकी जो परीक्षाएं हैं कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं और कुछ में होने वाली हैं ऑब्जेक्टिव बेस पे, यानी कि टिक करने वाला। अ, कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर परीक्षाएं लिखित होंगी, जैसे कि मैं आपको बता दूं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी होगी, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी हो गई, डीडीयू हो गई, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी हो गई, लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गई, और भी कई यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जो आप सभी की जो परीक्षाएं हैं वो लिखित ही कराएंगी। अब आप बोलेंगे ये सर आप कैसे बोल सकते हैं गारंटी के साथ, ये सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने देखा है, सिलेबस क्योंकि आप सभी का रिटर्न बेस का है इसलिए परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं। कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, जैसे कि आपकी शायद कानपुर यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव हुई थी, ठीक है, और कई भी यूनिवर्सिटी हैं जहां पर आपकी परीक्षाएं, अ, ऑब्जेक्टिव हुई हैं। तो मैं आपको बता दूं 90% यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं लिखित होंगी, बाकी की जो 10% यूनिवर्सिटी हैं उसमें परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होंगी। अब आपको कैसे कंफर्म करना है, तो जो जो मैंने अभी आपको नाम बताया है इसमें तो गारंटी है कि परीक्षाएं लिखित होंगी। बाकी के जो यूनिवर्सिटी के मैंने नाम नहीं लिया है वो अपने कॉलेज से, अपने यूनिवर्सिटी से जल्द से जल्द कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को अपने सिलेबस को, अपने पढ़ाई को कंप्लीट करने में समस्या ना आए। तो इस चीज़ को ज़रूर क्लियर कर लीजिएगा अपनी यूनिवर्सिटी पे जाके, ठीक है। और हाँ, अगर आपके जहाँ से एडमिशन लिया वो बता देंगे आप लोगों को, ठीक है। और अगर आपके मार्केट में क्वेश्चन बैंक आ गई हैं तो आपको वहाँ से भी पता लग जाएगा। अगर क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव हैं तो परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होने वाली हैं, अगर रिटर्न बेस का है तो आप परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं। तो ज़्यादातर मैं आपसे यही कहूँगा कि यूनिवर्सिटी या कॉलेज या जिसके माध्यम से एडमिस-, एडमिशन लिया है उससे एक बार ज़रूर कॉन्टेक्ट करें फिलहाल, ठीक है, क्योंकि आपको जरा सा भी डाउट ना रहे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। और बाकी 90% लिखित होने वाली हैं, तो आप लोग रिटर्न बेस की एग्जाम की तैयारी करिए और हम आपको इस चैनल पे रिटर्न बेस की एग्जाम की तैयारी भी करा रहे हैं। I hope आपका जो डाउट है, क्वेश्चन है, उसका उत्तर मिल गया होगा। अभी भी कोई क्वेश्चन है, अगर कुछ जानना चाह रहे हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।